C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय पंद्रह, आलेखों से परिचय, पृष्ठ संख्या 250 पंद्रह दशमलव दो, रैखिक आलेख। रेखा आलेख अनेक रेखाखंडों को परस्पर मिलाकर बनाया जाता है। कभी-कभी यह आलेख एक पूरी अखंडित रेखा भी हो सकती है। ऐसे आलेख को रैखिक आलेख कहते हैं। ऐसे आलेख बनाने के लिए हमें वर्गांकित कागज पर कुछ बिंदु अंकित करने पड़ते हैं। अब हम सीखेंगे कि वर्गांकित कागज पर बिंदु आसानी से कैसे अंकित किए जाते हैं। पंद्रह दशमलव दो दशमलव एक बिंदु की स्थिति। अध्यापिका ने श्यामपट्ट पर एक बिंदु अंकित किया। फिर उसने विद्यार्थियों से पूछा कि वे उसकी श्यामपट्ट पर स्थिति कैसे वर्णित करेंगे। इस पर अनेक उत्तर मिले। आकृति पंद्रह दशमलव नौ पर गौर कीजिए। आकृति पंद्रह दशमलव नौ। एक बच्ची कहती है, यह बिंदु श्यामपट्ट के ऊपर वाले आधे भाग में है। दूसरी बच्ची कहती है, यह बिंदु श्यामपट्ट के बाएँ किनारे के पास है। तीसरी बच्ची कहती है, यह बिंदु ऊपर वाले बाएँ कोने के बिल्कुल पास है। क्या इनमें से कोई भी कथन बिंदु की स्थिति को सही-सही निश्चित करता है? नहीं, कोई भी नहीं। क्यों? इसके बारे में सोचिए। तब जॉन ने एक सुझाव दिया। उसने बिंदु की दूरी श्यामपट्ट के बाएँ किनारे से मापी और कहा, यह बिंदु श्यामपट्ट के बाएँ किनारे से 90 सेंटीमीटर दूर है। क्या आप समझते हैं कि उसका सुझाव बिल्कुल सही है? आकृति पंद्रह दशमलव एक शून्य, आकृति पंद्रह दशमलव एक शून्य। यहाँ पर चार बिंदु हैं ए, ए एक, ए दो, ए तीन। सभी बिंदु बाएँ किनारे से 90 सेंटीमीटर दूर हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक एक। यहाँ पर भी चार बिंदु हैं ए, ए एक, ए दो, ए तीन। बिंदु ए बाएँ किनारे से 90 सेंटीमीटर तथा निचले किनारे से 160 सेंटीमीटर दूर है।
पृष्ठ संख्या दो सौ इक्यावन। तब रेखा ने कथन को सुधारते हुए कहा, यह बिंदु श्यामपट के बाएँ किनारे से 90 सेंटीमीटर तथा निचले किनारे से 160 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित है। इस प्रकार समस्या का ठीक हल प्राप्त करते हैं। आकृति 15.11 पर गौर कीजिए। तब अध्यापक ने बताया, हम बिंदु की स्थिति इस प्रकार कोष्ठक में 90 अल्पविराम 160 लिखकर प्रकट करते हैं। क्या बिंदु कोष्ठक में 160 अल्पविराम 90 बिंदु कोष्ठक में 90 अल्पविराम 160 से विभिन्न होगा? इसके बारे में चिंतन कीजिए। कहा जाता है कि सत्रहवीं शताब्दी में गणितज्ञ रेने दकार्त या रेने डिकार्ट ने एक चींटी को छत के कोने के पास चलते हुए देखा और तल में किसी बिंदु की स्थिति को निर्धारित करने के बारे में सोचना आरंभ किया। क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दो रेखाओं से दिए गए बिंदु की दो दूरियाँ मापकर स्थिति प्रकट करने की विधि उनके सम्मान में आज कार्तीय विधि यानी कार्टेशियन सिस्टम कहलाती है। रेने देकार्त का जन्म पंद्रह में हुआ था और उनकी मृत्यु वर्ष 1650 में हुई। 15.2.2 निर्देशांक। कल्पना कीजिए कि आप किसी थिएटर में जाते हैं और अपनी आरक्षित सीट ढूंढते हैं। इसके लिए आपको दो संख्याएँ चाहिए, पंक्ति संख्या तथा सीट संख्या। किसी तल में बिंदु की स्थिति निर्धारित करने का यही आधार है। आकृति 15.12 पर ध्यान दीजिए कि बिंदु कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार, जिसकी दूरी बाएँ किनारे से तीन इकाई और निचले किनारे से चार इकाई है, वर्गांकित कागज़ पर किस प्रकार अंकित किया गया है। आलेख वाला कागज़ भी एक वर्गांकित कागज़ ही है। इस पर हम x अक्ष तथा y अक्ष सुविधा के अनुसार दर्शाते हैं और फिर उस पर बिंदु की स्थिति निर्धारित करते हैं। संख्या तीन बिंदु का x निर्देशांक तथा चार y निर्देशांक कहलाता है। इस प्रकार हम कहते हैं कि कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार बिंदु के निर्देशांक हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक दो।
X अक्ष पर एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। Y अक्ष पर भी एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। X अक्ष को क्षैतिज अक्ष भी कह सकते हैं। Y अक्ष को ऊर्ध्वाधर अक्ष भी कह सकते हैं। यहाँ पर दोनों अक्ष मूल बिंदु O पर मिल रहे हैं, जिसे कोष्ठक में शून्य अल्पविराम शून्य लिखा जाता है। यहाँ पर एक बिंदु बनी है जो कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार दर्शाती है। तीन बताता है कि कितनी इकाइयाँ दाईं ओर चलें, चार बताता है कि कितनी इकाइयाँ ऊपर चलें। उदाहरण तीन, एक आलेख में बिंदु कोष्ठक में चार अल्पविराम तीन अंकित कीजिए। क्या यह वही बिंदु है जो कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार दर्शाता है? हल, वर्गांकित कागज़ पर x अक्ष तथा y अक्ष निर्धारित कीजिए। ये वास्तव में संख्या रेखाएँ ही हैं। मूल बिंदु यानी कोष्ठक में शून्य अल्पविराम शून्य से प्रारंभ कीजिए। चार इकाइयाँ दाईं ओर चलकर फिर तीन इकाइयाँ ऊपर की ओर चलें तो आपको बिंदु कोष्ठक में चार अल्पविराम तीन प्राप्त होता है। आकृति पंद्रह दशमलव एक तीन देखकर आप समझ सकते हैं कि बिंदु कोष्ठक में चार अल्पविराम तीन व बिंदु कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार अलग-अलग बिंदु हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक तीन। इस आलेख में हम दो बिंदु देख सकते हैं, कोष्ठक में चार अल्पविराम तीन और कोष्ठक में तीन अल्पविराम चार। यह दोनों बिंदु अलग हैं। उदाहरण चार, आकृति पंद्रह दशमलव एक चार देखकर निम्न बिंदुओं की स्थिति के लिए उपयुक्त अक्षर चुनिए। एक, कोष्ठक में दो अल्पविराम एक, दो, कोष्ठक में शून्य अल्पविराम पाँच, तीन, कोष्ठक में दो अल्पविराम शून्य तथा लिखिए चार, बिंदु ए के निर्देशांक, पाँच, बिंदु एफ़ के निर्देशांक। आकृति पंद्रह दशमलव एक चार।
X अक्ष पर एक से लेकर सात तक संख्याएँ लिखी हैं। Y अक्ष पर एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। हम इस आलेख में पाँच बिंदु देख सकते हैं। A, B, C, D, E, F, G. पृष्ठ संख्या दो सौ बावन। हल एक। कोष्ठक में दो अल्पविराम एक है बिंदु ई। डी नहीं, सोचिए। दो। कोष्ठक में शून्य अल्पविराम पाँच है बिंदु बी। क्यों? मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। तीन। कोष्ठक में दो अल्पविराम शून्य है बिंदु जी। चार। बिंदु ए के निर्देशांक हैं कोष्ठक में चार अल्पविराम पाँच। पाँच। बिंदु एफ़ के निर्देशांक हैं कोष्ठक में पाँच दशमलव पाँच अल्पविराम शून्य। उदाहरण पाँच। निम्न बिंदुओं को वर्गांकित कागज़ पर अंकित कीजिए और समझिए कि क्या वे सभी एक ही सरल रेखा में हैं। अगर हैं तो उस रेखा को नाम दीजिए। एक, कोष्ठक में शून्य अल्पविराम दो, कोष्ठक में शून्य अल्पविराम पाँच, कोष्ठक में शून्य अल्पविराम छह, कोष्ठक में शून्य अल्पविराम तीन दशमलव पाँच। दो, ए कोष्ठक में एक अल्पविराम एक, बी कोष्ठक में एक अल्पविराम दो, सी कोष्ठक में एक अल्पविराम तीन, डी कोष्ठक में एक अल्पविराम चार, तीन, के कोष्ठक में एक अल्पविराम तीन, एल कोष्ठक में दो अल्पविराम तीन, एम कोष्ठक में तीन अल्पविराम तीन, एन कोष्ठक में चार अल्पविराम तीन, चार, डब्ल्यू कोष्ठक में दो अल्पविराम छह, एक्स कोष्ठक में तीन अल्पविराम पाँच, वाई कोष्ठक में पाँच अल्पविराम तीन, जेड कोष्ठक में छह अल्पविराम दो। हल। आकृति एक, एक्स अक्ष पर एक से लेकर सात तक संख्याएँ लिखी हैं। वाई अक्ष पर भी एक से लेकर सात तक संख्याएँ लिखी हैं। हम इस आलेख से समझते हैं कि यहाँ सभी बिंदु एक ही रेखा पर हैं, वह है y अक्ष। दो, X अक्ष पर एक से लेकर सात तक संख्याएँ लिखी हैं। Y अक्ष पर भी एक से लेकर सात तक संख्याएँ लिखी हैं। हम इस आलेख से समझते हैं कि यहाँ सभी बिंदु एक ही रेखा पर हैं। यह है रेखा AD। आप इसे कोई अन्य नाम भी दे सकते हैं। यह y अक्ष के समांतर है। तीन, x अक्ष पर एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। Y अक्ष पर भी एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। हम इस आलेख से समझते हैं कि ये सभी बिंदु एक ही रेखा पर हैं। इसे हम KL या KM या MN आदि नाम दे सकते हैं। यह x अक्ष के समांतर है। चार, x अक्ष पर एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। Y अक्ष पर भी एक से लेकर छह तक संख्याएँ लिखी हैं। हम इस आलेख से समझते हैं कि ये सभी बिंदु एक ही रेखा पर हैं। हम इसे XY या WY या YZ आदि नाम दे सकते हैं। ध्यान रखिए कि ऊपर दिए गए प्रत्येक उदाहरण में अंकित बिंदुओं को मिलाने पर प्राप्त आलेख एक सरल रेखा है। ऐसे आलेखों को रैखिक आलेख कहते हैं। पृष्ठ संख्या दो सौ तिरपन। प्रश्नावली पंद्रह दशमलव दो। एक, निम्न बिंदुओं को एक वर्गांकित कागज यानी ग्राफ शीट पर अंकित कीजिए और जांचिए कि क्या वे सभी एक सरल रेखा पर स्थित हैं। ए ए कोष्ठक में चार अल्पविराम शून्य, बी कोष्ठक में चार अल्पविराम दो, सी कोष्ठक में चार अल्पविराम छः, डी कोष्ठक में चार अल्पविराम दो दशमलव पाँच, बी पी कोष्ठक में एक अल्पविराम एक, क्यू कोष्ठक में दो अल्पविराम दो, आर कोष्ठक में तीन अल्पविराम तीन, एस कोष्ठक में चार अल्पविराम चार, सी के कोष्ठक में दो अल्पविराम तीन, एल कोष्ठक में पाँच अल्पविराम तीन, एम कोष्ठक में पाँच अल्पविराम पाँच, एन कोष्ठक में दो अल्पविराम पाँच।
दो, बिंदुओं, कोष्ठक में दो अल्पविराम तीन तथा कोष्ठक में तीन अल्पविराम दो में से गुजरती हुई एक सरल रेखा खींचिए। उन बिंदुओं के निर्देशांक लिखिए जिन पर यह रेखा x अक्ष तथा y अक्ष को प्रतिच्छेद करती है। तीन, आलेख में बनाई गई आकृतियों में प्रत्येक के शीर्षों के निर्देशांक लिखिए। आलेख में एक त्रिकोण KLM, एक चतुर्भुज PQRS और एक आयत AOBC बना है। चार, निम्न कथनों में से कौन सा सत्य है तथा कौन सा असत्य? असत्य को ठीक कीजिए। एक, कोई बिंदु जिसका x निर्देशांक शून्य है तथा y निर्देशांक शून्यतर है, y अक्ष पर स्थित होता है। दो, कोई बिंदु जिसका y निर्देशांक शून्य है तथा x निर्देशांक पाँच है, y अक्ष पर स्थित होगा। तीन, मूल बिंदु के निर्देशांक कोष्ठक में शून्य अल्पविराम शून्य हैं। पंद्रह दशमलव तीन, कुछ अनुप्रयोग। दैनिक जीवन में आपने देखा होगा कि किसी भी सुविधा का जितना अधिक उपयोग आप करते हैं, उतना ही अधिक उसके लिए मूल्य देना होता है। अगर आप बिजली अधिक खर्च करते हैं, तब आपको बिल भी अधिक देना होगा। अगर आप बिजली कम खर्च करते हैं, तो बिल भी कम आएगा। यह एक उदाहरण है जहां एक राशि दूसरी को प्रभावित करती है। बिजली का बिल उपयोग की गई बिजली की मात्रा पर निर्भर करता है। हम कहते हैं कि बिजली की मात्रा एक मुक्त या स्वतंत्र चर है, जबकि बिजली का बिल एक आश्रित चर है। ऐसी राशियों के संबंध को हम आलेख द्वारा भी प्रदर्शित कर सकते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक कार की पेट्रोल टंकी को भरने के लिए दी गई राशि खरीदे गए पेट्रोल की मात्रा, जो कि लीटर में है, द्वारा निश्चित होती है। यहाँ पर कौन सा चर स्वतंत्र है? चर्चा कीजिए। उदाहरण छह, मात्रा तथा मूल्य। निम्न तालिका पेट्रोल की मात्राएँ व उसके मूल्य बताती है। यहाँ एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है पेट्रोल की मात्रा लीटर में 10, 15, 20, 25।
दूसरी पंक्ति है पेट्रोल का मूल्य रुपयों में 500, 750, 1000, 1250। इन आंकड़ों को दर्शाने के लिए आलेख बनाइए। पृष्ठ संख्या दो सौ चौवन। हल। यहाँ पर एक आलेख बना है। X अक्ष लीटर दर्शाता है शून्य से लेकर तीस तक। Y अक्ष मूल्य दर्शाता है रुपए में शून्य से लेकर तेरह सौ तक। सारणी में दी गई जानकारी को इस आलेख पर जब हम बिंदुओं द्वारा दर्शाते हैं, तब हमें एक सीधी रेखा मिलती है जो x अक्ष और y अक्ष की रेखा को दो बराबर हिस्सों में बांटती है। इस रेखा पर एक बिंदु P है जो कोष्ठक में 10 अल्पविराम 500 दर्शाता है। एक, आइए दोनों अक्षों के लिए, जो कि आकृति 15.16 में दिए गए हैं, उपयुक्त पैमाना चुनें। दो, क्षैतिज अक्ष पर पेट्रोल की मात्रा दर्शाते हैं। तीन, ऊर्ध्वाधर अक्ष पर मूल्य दर्शाते हैं, कोष्ठक में 10 अल्पविराम 500 दर्शाता है, कोष्ठक में 15 अल्पविराम 750, कोष्ठक में 20 अल्पविराम 1000 तथा कोष्ठक में 25 अल्पविराम 1250 बिंदुओं को अंकित करें। पांच, बिंदुओं को मिलाइए। हम समझते हैं कि आलेख एक सरल रेखा है। यह एक रैखिक आलेख है। यह आलेख मूल बिंदु से क्यों गुजरता है, इसके बारे में सोचिए। यह आलेख हमें कुछ तथ्यों के अनुमान लगाने में सहायक हो सकता है। मान लीजिए हम जानना चाहते हैं कि 12 लीटर पेट्रोल के लिए कितना मूल्य देना होगा। क्षैतिज अक्ष पर 12 की स्थिति पर गौर कीजिए। 12 के चिन्ह पर ऊर्ध्वाधर रेखा के अनुकूल चलकर आलेख को बिंदु P पर मिलाते हैं। बिंदु P से क्षैतिज रेखा के अनुकूल चलकर ऊर्ध्वाधर अक्ष पर पहुँचते हैं, जहाँ हमें वह बिंदु मिलता है जो 600 रुपए उत्तर दर्शाता है। यह आलेख एक ऐसी स्थिति का है जिसमें दो राशियाँ समानुपात में हैं। कैसे? ऐसी स्थितियों में आलेख सदैव रैखिक ही होते हैं। प्रयास कीजिए। ऊपर के उदाहरण में आलेख से ज्ञात कीजिए कि 800 रुपए में कितना पेट्रोल खरीदा जा सकता है।
पृष्ठ संख्या 255। उदाहरण सात, मूलधन तथा साधारण ब्याज। एक बैंक वरिष्ठ नागरिकों को उनके जमा धन पर 10 प्रतिशत साधारण ब्याज देता है। जमा धन तथा उस पर अर्जित वार्षिक साधारण ब्याज के संबंध को दर्शाने के लिए एक आलेख खींचिए। इस आलेख से निम्न ज्ञात कीजिए। ए, ढाई सौ रुपये जमा करने पर प्राप्त ब्याज। बी, सत्तर रुपये ब्याज प्राप्त करने के लिए कितना धन जमा करना होगा। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो स्तंभ हैं, जमा धन और एक वर्ष के लिए साधारण ब्याज। पंक्ति एक, सौ रुपये, सौ गुणा एक गुणा दस बटा सौ बराबर है दस रुपये। पंक्ति दो दो सौ रुपये, दो सौ गुणा एक गुणा दस बटा सौ बराबर है बीस रुपये। पंक्ति तीन तीन सौ रुपये, तीन सौ गुणा एक गुणा दस बटा सौ बराबर है तीस रुपये। पंक्ति चार, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ गुणा एक गुणा दस बटा सौ बराबर है पचास रुपये। पंक्ति पाँच, हजार रुपये, सौ रुपये। उपयुक्त चरण। एक, अंकित की जाने वाली राशियाँ जमा धन तथा उससे अर्जित ब्याज ज्ञात कीजिए। दो, एक्स अक्ष तथा वाई अक्ष पर दर्शाई जाने वाली राशियाँ निर्धारित कीजिए। तीन, उपयुक्त पैमाने चुनिए। चार, बिंदु अंकित कीजिए। पाँच, बिंदुओं को मिलाइए। इन राशियों से निम्न तालिका प्राप्त होती है। इस तालिका में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है जमा धन रुपए में सौ, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ, हजार। दूसरी पंक्ति है वार्षिक साधारण ब्याज रुपए में दस, बीस, तीस, पचास, सौ। एक, पैमाना। क्षैतिज अक्ष पर एक इकाई बराबर है सौ रुपए, ऊर्ध्वाधर अक्ष पर एक इकाई बराबर है दस रुपए। दो, जमा धन को क्षैतिज अक्ष पर दर्शाते हैं। तीन, साधारण ब्याज ऊर्ध्वाधर अक्ष पर दर्शाते हैं।
चार, कोष्ठक में सौ अल्पविराम दस, कोष्ठक में दो सौ अल्पविराम बीस, कोष्ठक में तीन सौ अल्पविराम तीस, कोष्ठक में पाँच सौ अल्पविराम पचास तथा कोष्ठक में एक हज़ार अल्पविराम एक सौ बिंदुओं को अंकित कीजिए। पाँच, बिंदुओं को मिलाइए, हमें आलेख में एक सरल रेखा प्राप्त होती है। आकृति पंद्रह दशमलव एक सात पर गौर कीजिए। ए, क्षैतिज अक्ष पर ढाई सौ रुपये मूलधन के लिए ऊर्ध्वाधर अक्ष पर पच्चीस रुपये साधारण ब्याज है। बी, ऊर्ध्वाधर अक्ष पर सत्तर रुपये ब्याज के लिए क्षैतिज अक्ष पर सात सौ रुपये मूलधन है। प्रयास कीजिए, क्या उदाहरण सात एक समानुपात का उदाहरण है? पृष्ठ संख्या दो सौ छप्पन, आकृति पंद्रह दशमलव एक सात। यहाँ पर एक आलेख बना है। इस आलेख में x अक्ष जमा धन रुपए में शून्य से लेकर एक हज़ार तक दर्शाता है। Y अक्ष वार्षिक साधारण ब्याज रुपए में शून्य से लेकर सौ तक दर्शाता है। एक सीधी रेखा सारणी में बताई गई सूचना को दर्शाती है। उदाहरण आठ, समय और दूरी। अजीत लगातार 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से स्कूटर चलाता है। इस स्थिति के लिए समय दूरी के बीच एक आलेख खींचिए। इस आलेख से ज्ञात कीजिए। एक, अजीत को 75 किलोमीटर दूरी तय करने में लगने वाला समय। दो, अजीत द्वारा तीन एक बटा दो घंटे में तय की गई दूरी। हल, यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो स्तंभ हैं, यात्रा के घंटे और तय की गई दूरी। पंक्ति एक एक घंटा तीस किलोमीटर। पंक्ति दो दो घंटे, दो गुणा तीस बराबर है साठ किलोमीटर। पंक्ति तीन तीन घंटे, तीन गुणा तीस बराबर है नब्बे किलोमीटर। पंक्ति चार चार घंटे, चार गुणा तीस बराबर है एक सौ बीस किलोमीटर। इन राशियों से निम्न तालिका प्राप्त होती है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है समय घंटों में एक, दो, तीन, चार। दूसरी पंक्ति है तय की गई दूरी किलोमीटर में।
तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस। एक, पैमाना, क्षैतिज अक्ष दो इकाई बराबर है एक घंटा, ऊर्ध्वाधर अक्ष एक इकाई बराबर है दस किलोमीटर। दो, क्षैतिज अक्ष पर समय दर्शाते हैं। तीन, ऊर्ध्वाधर अक्ष दूरी दर्शाते हैं। चार, कोष्ठक में एक अल्पविराम तीस, कोष्ठक में दो अल्पविराम साठ, कोष्ठक में तीन अल्पविराम नब्बे तथा कोष्ठक में चार अल्पविराम एक सौ बीस बिंदुओं को अंकित कीजिए। पृष्ठ संख्या दो सौ सत्तावन, पाँच। बिंदुओं को मिलाइए, हमें एक रैखिक आलेख प्राप्त होता है। आकृति पंद्रह दशमलव एक आठ पर गौर कीजिए। आकृति पंद्रह दशमलव एक आठ, यहाँ पर एक आलेख बना है। एक्स अक्ष समय घंटों में दर्शाता है शून्य से लेकर पाँच तक। वाई अक्ष तय दूरी किलोमीटर में दर्शाती है शून्य से लेकर 130 तक। एक सीधी रेखा सारणी में दी गई सूचना को दर्शाती है। ए ऊर्ध्वाधर अक्ष पर 75 किलोमीटर दूरी लेने पर उसके अनुरूप क्षैतिज अक्ष पर 2.5 घंटे लगेंगे। बी क्षैतिज अक्ष पर तीन एक बटा दो घंटे के अनुरूप ऊर्ध्वाधर अक्ष पर दूरी 105 किलोमीटर मिलती है। प्रश्नावली पंद्रह दशमलव तीन, एक। उपयुक्त पैमाने प्रयोग करते हुए निम्न तालिकाओं में दी गई राशियों के लिए आलेख बनाइए। ए, सेबों का मूल्य। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है सेबों की संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच। दूसरी पंक्ति है मूल्य रुपए में पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। बी, कार द्वारा तय की गई दूरी। यहाँ पर एक सारणी बनी है। पहली पंक्ति है समय घंटों में छह बजे प्रातः, सात बजे प्रातः, आठ बजे प्रातः, नौ बजे प्रातः। दूसरी पंक्ति है दूरी किलोमीटर में चालीस, अस्सी, एक सौ बीस, एक सौ साठ।
पृष्ठ संख्या दो सौ अट्ठावन। एक, साढ़े सात बजे प्रातः व आठ बजे प्रातः के अंतराल में कार द्वारा कितनी दूरी तय की गई? दो, कार के सौ किलोमीटर दूरी तय कर लेने पर समय क्या था? सी, जमा धन पर वार्षिक ब्याज। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है जमा धन रुपए में एक हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पाँच हजार। दूसरी पंक्ति है साधारण ब्याज रुपए में अस्सी, एक सौ साठ, दो सौ चालीस, तीन सौ बीस, चार सौ। एक, क्या आलेख मूल बिंदु से गुजरता है? दो, आलेख से ढाई हजार रुपए का वार्षिक ब्याज ज्ञात कीजिए। तीन, दो सौ अस्सी रुपए ब्याज प्राप्त करने के लिए कितना धन जमा करना होगा? दो, निम्न तालिकाओं के लिए आलेख खींचिए। एक, यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है वर्ग की भुजा सेंटीमीटर में। दो, तीन, तीन दशमलव पाँच, पाँच, छः। दूसरी पंक्ति है परिमाप सेंटीमीटर में आठ, बारह, चौदह, बीस, चौबीस। क्या यह रैखिक आलेख है? दो, यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है वर्ग की भुजा सेंटीमीटर में। दो, तीन, चार, पाँच, छः। दूसरी पंक्ति है क्षेत्रफल सेंटीमीटर वर्ग में। चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस। क्या यह रैखिक आलेख है? हमने क्या चर्चा की? एक, आलेखीय चित्रण समझना सरल होता है। दो, एक, दंड आलेख विभिन्न श्रेणियों की तुलना करने के लिए उपयुक्त होता है। दो, वृत्त चित्र या वृत्त आलेख एक संपूर्ण के विभिन्न भागों की तुलना करने के लिए उपयुक्त होता है। तीन, आयत चित्र लगातार अंतराल वाले आंकड़ों के लिए दंड आलेख है।
तीन, रेखा आलेख समय के अंतरालों के साथ आंकड़ों में परिवर्तन दर्शाता है। चार, रेखा आलेख जो एक पूर्ण अखंडित रेखा हो, एक रैखिक आलेख कहलाता है। पाँच, वर्गांकित कागज़ पर किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने के लिए हमें x निर्देशांक तथा y निर्देशांक चाहिए। छह, एक स्वतंत्र चर तथा आश्रित चर में संबंध एक आलेख द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.